Hello guys, SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ओडीडी का यहां पर दूसरा मैच जो खेला जाता दिखेगा आपको कल अर्ली मॉर्निंग में साढ़े चार बजे यहाँ पर Tasmania women versus Queensland Fire women के बीच में। तो गाइस मैं इसके बारे में बात करूँगा, एकदम अच्छे से डिटेल में मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा, तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा, ठीक है। कोई फालतू बातें मैं नहीं करूँगा, डायरेक्ट गाइस मैं आपको पूरा जितना ज़्यादा मैं आपको सारा कुछ स्टैट्स दोनों टीम के सभी प्लेयर्स का और जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा वो बहुत कमाल के दूंगा, ठीक है। और गाइस पहले मैच की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पर, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं। पहले वाले मैच में बहुत सारे चेंजेस हैं, तो वो मैच आपके लिए अच्छा बन सकता है। तो अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो जाकर फटाफट से चैनल पर से देख लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए हम इस मैच के बारे में गाइस बात कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम स्क्वाड पर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर स्क्वाड पर हम आ जाते हैं। सबसे पहले ये आप तस्मेनिया वुमेन का स्क्वाड देख सकते हैं। इनके स्क्वाड में यहाँ पर इनकी कैप्टन है Villani, Belinda Bekreva, Molly Strano, Naomi Stalenberg, Emily Smith, Amy Smith, Claire Scott, Rachel Priest, Sasha Mullany और Emma Mannix Grips, Heather Graham, Macy Gibson, Sarah Cloete, Nicola Carey, Madison Brooks और कॉली एबल, ठीक है। तो ये इनके यहाँ पर इनका स्क्वाड है, इन्हीं में से आपको तस्मेनिया वुमेन की तरफ से प्लेयर्स खेलते दिखने वाले हैं। अब हम यहाँ पर आते हैं क्वींसलैंड वुमेन की टीम पर, तो इनका ये स्क्वाड है। इनकी कैप्टन है जेस जोनासन और वाइस कैप्टन है जॉर्जिया रेडमाइने। इनके पास और है Georgia Voll, Grace Harris, Hinkley, Charlie Knott, Ellie Johnston, ठीक है, Ruth Johnston, Courtney Sippel, Georgia Prestwidge, Megan Dixon, Lily Mills और लूसी हैमिल्टन, ठीक है। तो ये क्वींसलैंड वुमेन का स्क्वाड है, इन्हीं में से आपको क्वींसलैंड की तरफ से प्लेयर्स खेलती दिखने वाली है। अब हम गाइज यहाँ पर आते हैं लास्ट ईयर के पॉइंट टेबल पर। तो एक बार लास्ट ईयर का पॉइंट टेबल देख लीजिए। लास्ट ईयर विक्टोरिया नंबर वन थी, ठीक है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पर, सॉरी तस्मेनिया नंबर थ्री थी, ठीक है। और अगर आप क्वींसलैंड का देखेंगे तो वो नंबर टू थी, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिए। और क्वींसलैंड चैंपियन टीम भी है लास्ट ईयर की इस टूर्नामेंट का, इस टूर्नामेंट की, तो आप उनका ध्यान रखिएगा, वो थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। फिर भी मैं आपको बोलूँगा जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनको लेकर ही आप टीम बनाइए, क्योंकि ये टूर्नामेंट का पहला मैच है तो कुछ भी यहाँ पर हो सकता है। गाइज अगर मुझे सच में आप पूछेंगे तो थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे इस साल तस्मेनिया लग रही है, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं जो कि क्वींसलैंड के लिए अवेलेबल नहीं है, ठीक है, जिसलिए मुझे लग रहा है तस्मेनिया इस मैच को जीत सकती है। तो मे बी अगर ग्रैंड लीग में किसी टीम को थोड़ा सा फेवर करना हो तो आप तस्मेनिया टीम को कर सकते हैं। अब हम डायरेक्ट स्टैट्स पर आते हैं गाइज। ये आप क्वींसलैंड के सभी प्लेयर्स का स्टैट्स देख सकते हैं लास्ट ईयर का, ठीक है। ये बैटिंग का है और ये बैटिंग बॉलिंग का है। अगर आप बैटिंग के स्टैट्स में देखेंगे, निकोला कैरी इनके लिए बहुत अच्छी रही थी, सात मैच में दो सौ पचासी रन किए थे सैंतालीस के एवरेज के साथ, जिसमें एक शतक भी था इनके नाम। हैदर ग्राहम ने आठ मैच में दो सौ चौरासी किए थे चालीस के एवरेज के साथ। स्टेलनबर्ग आठ मैच में दो सौ पंद्रह।
ठीक है। कॉर्निना हॉल अभी इंजर्ड है तो नहीं खेलेगी। सारा क्वाइटे चार मैच में 104 रन, ठीक है। सासा मुलनी आठ मैच में एक सौ उनहत्तर। उसके अलावा आप सभी प्लेयर्स के स्टैट्स देख सकते हैं। रेचल प्रीस्ट का बहुत खराब सीजन था, ठीक है गाइस। और भी प्लेयर के आपको स्टैट्स देखने हो आप देख सकते हैं। ये बॉलिंग का स्टैट्स है, सैम बेट्स का आप मत ध्यान दीजिए, ठीक है, वो दूसरी टीम के लिए खेलने वाली है पहले मैच में, ठीक है। और अगर पहले मैच से मुझे ध्यान आया सैम बेट्स का, मैंने उस वीडियो में आपको स्टैट्स नहीं बताया था, तो ये आप स्टैट्स देख सकते हैं उनका। आठ मैच में दस विकेट था लास्ट ईयर, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। बकेरवा का सात मैच में नौ विकेट है, निकोला कैरी सात मैच में ग्यारह विकेट, हेदर ग्राहम आठ मैच में ग्यारह विकेट, एमी स्मिथ यहाँ पर आठ मैच में छः विकेटें, सासा मुल्नी आठ मैच में पाँच विकेटें, ठीक है। और भी आप प्लेयर को आपको स्टैट्स देखने हैं तो आपके पास सारे प्लेयर्स का स्टैट्स हैं तस्मेनिया वुमेन के हर एक प्लेयर का लास्ट ईयर का, तो वो सब आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम चलते हैं गाइस क्वींसलैंड वुमेन की टीम पर, तो ये उनका आप लास्ट ईयर का सभी प्लेयर का यहाँ पर स्टैट्स देख सकते हैं। ये बैटिंग का है और ये गाइस यहाँ पर बॉलिंग का है। इसमें भी गाइस आपको कंप्लीट सभी प्लेयर्स का यहाँ पर फुल स्टैट्स मिल जाएगा, ठीक है, तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। अगर देखेंगे बैटिंग में तो रेडमाइन ने लास्ट ईयर अमेजिंग खेली थी, आठ मैच में 531 रन, लगभग हर मैच में बहुत अच्छा खेली, 132 के एवरेज के साथ गाइस खेली थी, बहुत कमाल का खेली थी, बहुत मज़ा आया था इनकी इनिंग देखकर, ठीक है। बेथ मूनी अनअवेलेबल है, ग्रेस हैरिस आठ मैच में एक सौ चौहत्तर, जेस जोनासन कैप्टन इनकी छः मैच में 120, ठीक है, और हिंकले आठ मैच में 109, जॉर्जिया वॉल आठ मैच में 108, किमिन्स अभी अनअवेलेबल है तो आप उन पर ध्यान मत दीजिए। बॉलिंग में जोनेसन छः मैच में सात विकेटें, मेगन डिक्सन पाँच मैच में सात विकेटें, लिली मिल्स दो मैच में चार विकेटें। लिली मिल्स के बारे में टीम बनाते हुए एक बहुत कमाल की बात मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है, तो वो जब हम टीम डिस्कस करेंगे तब आपको पता चलेगा। ग्रेस हैरिस आठ मैच में ग्यारह विकेटें, हॉली फर्लिंग छः मैच में छः, जॉर्जिया प्रेस्टविट पाँच मैच में चार, क्रटनी सिपेल आठ मैच में दस, ठीक है, और चार्ली not आठ मैच में दो, ठीक है। तो सभी प्लेयर्स का स्टैट्स है, आप देख सकते हैं, आपको जिस प्लेयर का देखना हो है। कुछ नई प्लेयर्स भी खेलने वाली है तो उनके बारे में गाइस मैं आपको टीम बनाते हुए अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। तो स्टैट्स हमने सारा कुछ देख लिया, अब चलिए गाइस फटाफट से हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। टीम डिस्कस करने से पहले गाइस एक छोटी सी मैं आपसे बात कहना चाहूँगा, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो वहाँ पर ज्वाइन करना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गाइस टेलीग्राम चैनल पर आपको यहाँ पर ड्रीम इलेवन के टीम्स के अलावा Exchange 22 के पिक्स, वन विन की यहाँ पर बैटिंग प्रेडिक्शन, बैटिंग प्रेडिक्शन सब कुछ आपको प्रोवाइड की जाती है एकदम फ्री में, तो आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। इस मैच की भी फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही अर्ली मॉर्निंग में लाइनअप्स आने के बाद मिलेगी, ठीक है। तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा गाइस आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में तीन कमाल की फैंटेसी एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा। तीनों एप्लीकेशन सभी एप्लीकेशन एकदम यूनिक है, ठीक है। और तीनों एप्लीकेशन में गाइस मैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी विनिंग करता हूँ, तो अगर आपको तीनों में से किसी एप्लीकेशन में खेलना हो तो आप सिंपली खेल सकते हैं, ठीक है। तीनों एप्लीकेशन बहुत कमाल की है, मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूंगा कि आप तीनों एप्लीकेशन में खेलें, बाकी आपकी मर्जी। अगर आपको प्रॉफिट में रहना है तो आप तीनों एप्लीकेशन में गाइस ज़रूर डाउनलोड करके साइन अप कर लीजिएगा, ठीक है। तीनों एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए हम अपनी टीम डिस्कस करते हैं। टीम डिस्कस करने से पहले मैं गाइस हमेशा आपको बोलता हूं, आप प्लीज़ मेरी टीम हर मैच में कॉपी पेस्ट करने की ट्राई ना करें। मैं तो कहूंगा आप खुद से टीम करने की कोशिश करें, मेरे हिसाब से वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जब तक आप खुद से टीम नहीं कर पाएंगे गाइस तब तक आप अच्छा फैंटेसी प्लेयर नहीं बन पाएंगे। मैं आपको एक मैच, दो मैच, तीन मैच जिता सकता हूँ, हर मैच नहीं जिता सकता। जब तक आपको खुद पर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा आप गाइस फैंटेसी में अच्छा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये बात का हमेशा ध्यान रखें। अगर आपको लगता है कि कुछ चेंजेस करना है तो आप सिंपली कर सकते हैं, मैं बिल्कुल फोर्स आपको नहीं करूंगा कि आप मेरी टीम के साथ ही खेलें, ठीक है। अब चलिए हम यहाँ पर टीम डिस्कस करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में बेथ मूनी का सिलेक्शन भले ही हाई है, लेकिन हमको पता है वो नहीं खेलने वाली है, तो हम नहीं ट्राई करेंगे। यहाँ पर जॉर्जिया रेडमैनी को आप सिंपली गाइस पिक कर लीजिए, ठीक है। ये आपके लिए मस्ट पिक है विकेट कीपिंग सेक्शन में। लास्ट ईयर सबसे अच्छा खेली थी इस पूरे टूर्नामेंट में, ठीक है गाइस। ओपनिंग ओपनिंग करेगी और साथ में विकेट कीपिंग भी, ठीक है। बहुत अच्छी प्लेयर है, टेक्निक इनका बहुत अच्छा है, मैं भी इस मैच में भी अच्छा कर सकती है, ठीक है। हाई चांसेस है, तो इनको ही आप लेकर चलिए अपने स्मॉल लीग की टीम में भी और ग्रैंड लीग की टीम में भी। उसके अलावा ई स्मिथ को तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा, ई मैनिक्स को भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि वो दोनों काफ़ी नीचे आती है। रेचल प्रिस्ट गाइज ओपनिंग कर सकती है तस्मेनिया वन की तरफ से, लेकिन ये विकेट कीपिंग नहीं करती है, ठीक है। ये इनका एक डिसएडवांटेज है और इनकंसिस्टेंट प्लेयर है। टी ट्वेंटी में ज़्यादा अच्छा करती है, न्यूजीलैंड से इंटरनेशनल क्रिकेट भी खेल चुकी है, ठीक है। तो इनको ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में ट्राई करिएगा, बहुत कुछ टीम्स में, स्मॉल लीग में बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा। अब आते हैं बैटर सेक्शन पर। Villani number one choice, last year का आपको मैंने स्टैट्स सॉरी इनका नहीं दिखाया, एक बार मैं दिखा दे गाइस। विलानी का क्या है ना, लास्ट ईयर वो दूसरी टीम की तरफ से खेली थी, ठीक है, जिनका हमने पहला मैच कवर किया था, तो उनमें उनका स्टैट्स होगा, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये विलानी का आप स्टैट्स देख सकते हैं, लास्ट ईयर 600 रन था उनका नौ मैच में 87 के एवरेज के साथ, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है गाइस। ये मैंने आपको दिखा दिया जिसका मुझे स्टैट्स दिखाया दिखाना था आपको विलानी का। अब चलिए हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो गाइस आप देख ही सकते हैं मैं कितना ज़्यादा आपके लिए मेहनत करता हूँ, ठीक है, फिर भी आप लोग सपोर्ट बहुत कम करते हैं। तो अगेन इस वीडियो पर गाइस लाइक का टारगेट 50 लाइक्स का है, देखते हैं आप लोग ये लाइक का टारगेट को कंप्लीट करते हैं या नहीं। प्लीज़ गाइस इस लाइक को टारगेट को ज़रूर कंप्लीट कर दीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी और मैं आपके लिए और भी ज़्यादा मेहनत करने की पूरी ट्राई करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। बैटर सेक्शन में और ऑप्शन की बात करूँ तो किबिन्स अनअवेलेबल है, मत ट्राई करिए, हॉल भी नहीं है, ठीक है।
यहाँ पर मुलानी अवेलेबल है, जॉर्जिया बॉल है और हिंकली है, ठीक है, और एक यहाँ पर ई जॉन्स्टन है। तो इनका मुझे खेलने का कुछ श्योर नहीं हूँ मैं कि ये खेलेगी या नहीं। सिंपली आप जॉर्जिया वुल और मोलानी को ले लीजिए, ठीक है, और कोई अच्छी ऑप्शन नहीं है, मैं किसी और को सजेस्ट नहीं करूँगा। हिंकली है, ठीक है, लेकिन वो काफ़ी नीचे आती है, बॉल उनसे ऊपर आती है, तो मैं उनको ही रिकमेंड करूँगा, आप ट्राई करिए। और आप, मैं, आप किसी को मत देखिए बैटर सेक्शन में, इन तीनों के अलावा आपको किसी को नहीं लेना है, ठीक है। और अगर आप किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं जहां पर आपको दो बैट्समैन, आप दो बैटर ले सकते हैं, तो आप सिंपली उसमें क्या करिए, मुलानी को ड्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेलें जहां पर दो बैटर ही आपको लेना है, ठीक है, तो ये बात का ध्यान रखिए। ऑलराउंडर सेक्शन पर आते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन रहने वाला है। पता नहीं गाइज इस स्टैनलबर्ग को क्यों ऑलराउंडर सेक्शन में ड्रीम इलेवन में दे दिया है। अगर गाइज आप किसी ऐसी एप्लीकेशन में खेल रहे हैं जहां पर स्टैलनबर्ग अगर बैटिंग बैटर सेक्शन में है तो आप प्लीज़ स्टैलनबर्ग को पिक करिएगा मुलानी के ऊपर, ठीक है। स्टैलनबर्ग को क्यों दिया ऑलराउंडर सेक्शन में मुझे पता नहीं चल रहा है, है एक बैटर, पता नहीं क्यों ऑलराउंडर में दे दिया है। तो इनको गाइज यहाँ पर ध्यान रखिएगा। मैं अभी के लिए Grace Harris, Heather Graham, Nicola Carey, ये तीनों प्लेयर को तो लेना ही है, और साथ में जेस जोनेसन को, ये चारों प्लेयर को तो आपको लेकर ही चलना है अपनी टीम्स में। चारों प्लेयर गाइस एकदम अच्छी प्लेयर्स हैं, चारों दोनों तरफ से आपको पॉइंट दे सकती है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। निकोला कैरी का तो लास्ट ईयर का आपने स्टैट्स देखा ही होगा, बैटिंग से भी लाजवाब था और बॉलिंग से भी लाजवाब था। हेदर ग्राहम का भी बहुत लाजवाब था, और हेदर ग्राहम का जो रिसेंट फॉर्म है बिग बैश लीग का वो बहुत कमाल का है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। और जोनेसन तो गाइज अगर नहीं पता तो टी ट्वेंटी में नंबर वन बॉलर है अभी शायद, कि थी पहले वो, लेकिन बहुत कमाल की ये विकेट टेकर बॉलर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। और ग्रेस हैरिस भी काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर है। तो चारों को गाइज आप लेकर चलिए। और यहाँ पर गाइज एक मैं कमाल की आपको ग्रैंड लीग की पिक सजेस्ट करूंगा, वो है आर जॉन्स्टन, ठीक है। इनका बिग बैश लीग बहुत अच्छा गया अभी रिसेंट में, जिसमें इन्होंने डेढ़ सौ से ऊपर रन भी बनाए और साथ में विकेटें भी ली है, ठीक है। तो इनका डेब्यू करने का कल, कल चांसेस है। तो आप गाइज फिर से मैं बोल रहा हूँ, अगर किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे जहाँ पर आप पांच ऑलराउंडर ले सकते हैं एक बैटर कम करके, तो आप इनको पिक कर लीजिएगा, ठीक है। वरना ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में इनको आपको जरूर ट्राई करना है, ठीक है गाइज, ध्यान रखिएगा इनका। और मैं ज़्यादा किसी को रिकमेंड यहाँ पर नहीं करूँगा। स्टैलनबर्ग बैटर सेक्शन में रहती तब रिकमेंड करता, अभी ऑलराउंडर में है तो मैं उनसे ऊपर जॉन्स्टन रिकमेंड करूँगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। बॉलिंग सेक्शन पर आ जाते हैं। मॉली स्ट्रेनो हमारे लिए नंबर वन चॉइस है, ठीक है। अभी बिग बैश लीग जो रिसेंट में है उसमें भी काफ़ी अच्छी इन्होंने बॉलिंग की थी और विकेटें भी निकाली थी। ये ऑस्ट्रेलिया में निकले नेशनल मैचेस भी खेल चुकी है, ठीक है। तो मस्ट पिक है, बैटिंग से भी रन्स कर सकती है थोड़ी सी, तो आप इनको लेकर ही चलिए। उसके अलावा देखेंगे गाइस तो यहाँ पर कर्टनी सिपल है जिनका लास्ट ईयर अच्छा था, आठ मैच में दस विकेट था, आप ले सकते हैं। बकेरबा है, प्रेस्टविच है, प्रेस्टविच का कुछ अभी रिसेंट अच्छा नहीं रहा है। बकेरगा, बकेरबा का भी अगर देखेंगे गाइस तो उनका भी गाइस डब्ल्यू बी बी एल जो था विमेंस बिग बैश लीग वो अच्छा नहीं गया है, ठीक है। यहाँ पर अगर कोई एक प्लेयर है जिनको मैं सबसे पहले आपको सजेस्ट करूंगा वो है सारा क्वाइटे। इनका बहुत अच्छा गया अभी बिग बैश लीग गाइस, ठीक है, बहुत ज़्यादा विकेटें इन्होंने निकाली है, साथ में ये कुछ रन्स भी कर सकती है। अभी आपने स्टैट्स देखा, लास्ट ईयर इन्होंने रन्स भी अच्छे खासे किए थे, तो आप इनको ले लीजिए, बहुत कमाल की आपके लिए डिफरेंशियल पिक है। सिलेक्शन पर ना जाए, प्लेयर अच्छी है, मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इनके साथ जाएं। नेक्स्ट प्लेयर गाइज फिर मैं अगेन रिस्क लेकर यहाँ पर लिली मिल्स को पिक कर रहा हूँ, जो कि लास्ट ईयर भी इन्होंने अच्छी खासी बॉलिंग की थी इस टूर्नामेंट में, लेकिन बिग बैश लीग जो अभी का गया है ना, अगर आपने खेला हुआ तो आपको पता ही होगा लिली मिल्स ने बहुत कमाल की बॉलिंग की, ठीक है, टॉप विकेट टेकर की लिस्ट में शामिल थी, तो मैं इनको भी ले रहा हूँ रिस्क लेकर, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन की कमी नहीं है बॉलिंग सेक्शन में, आपको सेफ जाना है, प्रेस्टविच और बकेरवा ले सकते हैं या फिर सिपल को, नो डाउट ये सब भी अच्छी बॉलर्स हैं, अच्छी फास्ट बॉलर्स हैं, आप इन सबको ले सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा एक और प्लेयर अच्छी है मेगन डिक्सन, इनको भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं गाइस, ठीक है। लेकिन मैं थोड़ा रिस्क लेकर सारा क्वाइटे और लिली मिल्स को ले रहा हूँ, जिनका अभी रिसेंट फॉर्म अच्छा है, ठीक है। तो ये गाइस बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की ऑप्शन की बात करूँ तो मेरी नज़र में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए Nicola Carey, Heather Graham, Grace Harris और जेस जोनेसन, ये चार प्लेयर्स ही हैं जिनको आप कर सकते हैं। वैसे रेडमाइनी भी है जिनको बहुत कम लोग करेंगे, तो आप ग्रैंड लीग में जरूर रेडमाइनी को करिएगा, ठीक है। अभी के लिए स्मॉल लीग के लिए मैं ऑलराउंडर्स ही सजेस्ट करूंगा, ठीक है। तो चारों ऑलराउंडर्स बेस्ट हैं, आप उनमें से अपना कर सकते हैं। मुझसे पूछेंगे तो मेरी कैप्टनसी जा रही है निकोला कैरी को, जिनका लास्ट ईयर बहुत अच्छा गया था, और वाइस कैप्टनसी जा रही है हैदर ग्राहम को। आप प्लीज़ यहाँ पर ग्रेस हैरिस को कर सकते हैं या फिर जोनेसन को भी कर सकते हैं, ठीक है। और ग्रैंड लीग में रेडमाइने को आपको ट्राई करना है, उसके अलावा विलानी को ट्राई करना है और मॉली स्टैनो को भी कुछ टीम्स में ट्राई कर लेना है, ठीक है गाइज। तो ये सब का आप ध्यान रखिएगा। तो ये गाइज बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें नो डाउट 100% चेंजेस होने वाली है। जो आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल पर गाइज ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस लिंक काम नहीं करता है तो आप अपने टेलीग्राम में जाएँ, सिंपली सर्च करें SK11EXPERT और हमारे टेलीग्राम चैनल पर गाइज जरूर ज्वाइन कर ले, ठीक है। मॉर्निंग में साढ़े चार बजे ये मैच है, तो आप लोग जरूर यहाँ पर एक्टिव रहिएगा टेलीग्राम चैनल पर। मैं गाइज आपको फाइनल टीम अपडेट देने आऊँगा, ठीक है। और फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी बन जाती है, बाई चांस कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो हमें रिमूव करना पड़ेगा, तो इस बात का गाइज आप ध्यान रखिएगा। और एक मैं आपको स्मॉल लीग की टिप्स दे देता हूँ, ठीक है। आप फटाफट से कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए, जितना जल्दी आपको स्मॉल लीग का कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, मैं भी बहुत जल्दी करने वाला हूँ, ठीक है। क्योंकि गाइस ये मैच है साढ़े चार बजे, तो आपके ओपोनेंट के ऊपर आपका एज रहेगा। हो सकता है आपका ओपोनेंट टीम एडिट ना कर पाए, क्योंकि मैच बहुत ज़्यादा यहाँ पर अर्ली मॉर्निंग में है, इसलिए मैं आपको ये बात बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अभी आप फटाफट से कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, आपका ही एडवांटेज रहेगा, ठीक है गाइस। तो ये बात का आप ध्यान रखिए। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ट्रस्ट मी बहुत मेहनत लगी है गाइज इस वीडियो को बनाने में, ठीक है। और ऑलरेडी ये मेरा दूसरा वीडियो है, चार से पाँच घंटे की मेहनत लगी है गाइज ये दूसरा वीडियो को मुझे बनाने में। दोनों वीडियो मिलाकर मुझे चार से पाँच घंटे की मेहनत लगी है। तो अगेन गाइज इस वीडियो का लाइक का टारगेट ओनली फिफ्टी लाइक्स का है, तो उसे आप ज़रूर कंप्लीट कर दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मुझे मोटिवेशन भी मिलेगा। और मैं आपके लिए गाइज यहाँ पर और भी फ्यूचर में बेस्ट करने की पूरी ट्राई करूँगा, ठीक है। तो जो फिफ्टी लाइक्स का टारगेट है उसे आप लोग ज़रूर कंप्लीट कर दीजिएगा, ठीक है। और साथ में वीडियो को आप लोग शेयर करना भी अपने दोस्तों के साथ आपको नहीं भूलना है। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें, ठीक है। तो बहुत जल्द मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।